नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अभी RBI के गवर्नर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ग्राहकों को कुछ राहत प्रदान की है, यानी कि अपनी जो पॉलिसी है उसमें थोड़ा बहुत परिवर्तन किया गया है। इससे क्या होगा, संपूर्ण ग्राहक जो किसी भी फाइनेंस कंपनी या बैंक से जुड़े हुए हैं उन्हें प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से फ़ायदा होने वाला है। तो संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे कि कौन-कौन सी घोषणाएं हुई है और लोन EMI को लेकर क्या घोषणाएं हुई है, वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी से कर लीजिए, क्योंकि आगे भी आपको इसी प्रकार के कई वीडियोस मिलने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं RBI गवर्नर की घोषणा के अनुसार क्या नए अपडेट है, हम सब के लिए क्यों महत्वपूर्ण है ये। और इससे आगे बढ़ने से पहले एक बात और बता दूं, देश में लॉकडाउन चल रहा है 14 अप्रैल तक, जहां तक हो सके इमरजेंसी केसेस ना हो तो घर से बाहर ना निकले, क्योंकि इसी से हमारा भला होगा। अगर आप नहीं ऐसा करेंगे तो आप इटली के हालात वर्तमान में देख रहे होंगे। तो आप सबसे विनम्र अपील है एक बार फिर से कि अपने घर में ही रहें और नियमों का पालन करें, जागरूक रहें, जिम्मेदार बने, इसी से हमारा फ़ायदा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो, क्या है इसमें खास। सबसे पहली बात, अगर आप RBI अपनी पॉलिसी में परिवर्तन करती है, किसी भी प्रकार के ब्याज दर में कमी करती है, तो उसका सीधा प्रभाव खाता धारकों पर होता है, लोन लेने वालों पर होता है, सीधे तौर पर जुड़े हुए फाइनेंस कंपनी वालों से होता है। तो कैसे होता है? दरअसल आज की घोषणा के अनुसार सबसे बड़ी बात कि RBI ने अपनी जो ब्याज दरें हैं इसमें कमी की गई है। ब्याज दरों में लगभग दो चीज़ों की हम बात करते हैं, एक होती है रेपो रेट, ठीक है, और दूसरी होती है रिवर्स रेपो रेट, ठीक है। रेपो रेट दरअसल क्या होती है कि RBI किसी भी बैंक को पैसे देती है इस ब्याज पर, तो ये होती है इसकी रेपो दर। तो रेपो दर पहले कितनी थी, अब पॉइंट पचहत्तर प्रतिशत की कमी की गई है और ये पहले पाँच पॉइंट पंद्रह प्रतिशत थी, जिसे घटाकर अब चार पॉइंट चार प्रतिशत कर दी गई, चार पॉइंट पॉइंट चालीस प्रतिशत इसे कर दिया गया है। तो रेपो रेट में कमी होने से क्या होगा कि बैंक, बैंक को कम ब्याज पर लोन मिलेगा RBI से, तो बैंक क्या करेगी, कम रेट पर लोन देगी ग्राहकों को, तो ये फायदा हो गया। और उसके बाद में रिवर्स रेपो दर, रिवर्स रेपो दर दरअसल क्या होता है कि इसका रेपो रेट का उल्टा होता है। RBI, RBI ब्याज देती है अन्य बैंक को, अगर रिवर्स रेपो दर बढ़ती है तो इसका मतलब ये होता है कि RBI बाजार में तरलता को, मतलब जो रुपीस की जो तरलता होती है, ज़्यादा अगर बाजार में पैसे आ जाते हैं तो उसे कम करने के लिए क्या करती है, उसे बढ़ा देती है, जिससे क्या होगा, बैंक RBI के पास ज़्यादा पैसा जमा करेगी, क्योंकि RBI उन्हें ज़्यादा ब्याज देगी। लेकिन यहाँ पर क्या किया गया है, पॉइंट नाइन्टी परसेंट घटाया गया है। ये पहले रेपो, रिवर्स रेपो रेट चार पॉइंट नब्बे थी, जिसे घटाकर अब कितना किया गया है, चार प्रतिशत कर दिया गया। इससे क्या होगा, बैंक RBI के पास जमा करने से बेहतर क्या समझेगी, वहां पर ग्राहकों को ज़्यादा लोन देगी। लोन भी कैसे देगी, सस्ता दे देगी, क्योंकि रेपो रेट उन्हें कम कर दी गई। रेपो रेट कम हो गई, जिसके चलते RBI से उन्हें कम पैसे से ब्याज मिलेगा। तो इस स्थिति में वो क्या करेगी, ग्राहकों को कम कम ब्याज में पैसे दे सकेगी। तो ये दोनों घटाई गई है। रेपो रेट पॉइंट पॉइंट पचहत्तर घटाई है, रिवर्स रेपो रेट पॉइंट नाइन्टी मतलब नब्बे पॉइंट नाइन्टी को घटाया गया है। अब इसके बाद में सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, लॉकडाउन की स्थिति है। सबके जो अगर कोई सैलराइड पर्सन है, सैलराइड नहीं है तो खुद का व्यवसाय होगा, तो ऐसी स्थिति में तीन माह तक के लिए आप जो EMI पे करते हो उसके संबंध में RBI ने कहा है कि बैंक को परमिशन दी गई है, मतलब उन्हें आदेश नहीं, हालांकि RBI के अनुसार इस प्रकार से राहत दी जा सकती है कि EMI तीन महीने तक टाली जा सकती है। जैसे कि क्योंकि लोगों के पास लॉकडाउन की स्थिति में अगले तीन माह तक हो सकता है कि EMI के लिए उनके पास पैसे नहीं हो, तो ऐसी स्थिति में तीन महीने तक कोई EMI नहीं काटी जाए, आगे के लिए बढ़ा दी जाए। तो इस, इसके लिए RBI ने आदेश दिए हैं, यानी कि उनके अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया है कि तीन माह की राहत दी जा सकती है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय है। इसके अलावा बात करते हैं CRR की, कैश रिजर्व रेशियो। तो ये दरअसल क्या होता है, किसी भी बैंक को अपनी कुल जो संपत्ति बैंक की होती है, वह बैंक के पास जो कुल पैसे होते हैं उनकी जो उसका एक रेशियो रिजर्व में रखना होता है RBI के पास। वो दरअसल पहले चार प्रतिशत था, अब उसे घटाकर तीन प्रतिशत, मतलब एक प्रतिशत की कमी की गई है। इससे क्या होगा, उसके एक प्रतिशत वो आसानी से बाजार में घूमता रहेगा, जिससे क्या होगा, अर्थव्यवस्था को आगे आने में मदद मिलेगी। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो EMI में तीन माह की राहत दी गई है, इससे क्या होगा, लोगों को, क्योंकि लॉकडाउन की स्थिति में अपने पास जब पैसे नहीं है तो हम तीन माह, क्योंकि अगर आप एक महीने भी नहीं भरते तो वो पेनल्टी काटती है, तो इस, इस केस में हमारे लिए राहत भरी खबर है। इसके साथ साथ ब्याज दर में जो कमी की गई है, इससे हो सकता है कि अपनी EMI में भी ब्याज दर में कमी हो, जो पहले से लोन चल रहे हैं उन सब के लिए भी हो सकता है ऐसा। अब ये बैंक पर निर्भर करता है कि वो कैसे आगे इसको इम्प्लीमेंट करता है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।